जैहिन दोस्तों स्वागत है आपका मेरे इस यूटूब चैनल पे और मैं आपका दोस्त आरेल चुहान आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि कन्या कुमारी के टॉप 15 प्लेसेस को जो डिश्टेंस के अधार पर लिया गया है डिश्टेंस का बेस कन्या कुमारी टेंपल को जहां से दूरी के अधार पेर इन सब जगों को मार्किंग किया गया है तो चलिए दोस्तों देर ना करते हुए हम लोग बढ़ते हैं अपने जर्नी पे और अनंद लेते हैं इस सफर का तो गैस यह है हमारा टीम जो अभी हम लोग निकले हैं टूर के लिए तो यह है पूरी टीम अभी जा रहे हैं हम लोग कोई बंगाल से हैं कोई पंजाब से हैं सबी मिक्सप है यह हमारा टूर को कोई असाम से भी है अच्छा जी और यह मैं हूँ यह हमारी टीम पूरे अभ देखिए यहां जलास है तो हम लोग हर जगह देखते थे खास करके असाम भंगाल तलाव लेकिन इतना खुब्सूरत लग रहा चारो तरफ तलाव के घर मने हुए है तो यह है देख दीजिए यहां का रत यात्रा तो यह सब पॉमन चीज़ें हैं आप उडिशा से शुरू हो यहां का यह रत प्खडी का बना हुआ रत है और यह है यहां का मंदीर यह देखिए जब हम लोग अहां अंदर आते हैं तो इस तरह से कपड़े उदार के आपको अंदर आने पड़ेंगे यह है यहां का पर्चतर अ हैं है ऐसमें डिशा, दो उर्द वार अजार से सबस्केस जब सतरा देखिए कि सबस्क्राइजेता कि अटिवए गाइगे जबर में हैं आपके आपके सब्रहल से नहócरे उदार्या इसमेंदाने का रेच आपको देखिए लागवे मंदीर जा आपके सब्स्क्राइब स्वक हम लोग डाउट पर्मेशन भी बिलियोग्राफी बना कर ले रहे हैं तागे हम अपने दर्शोपों को दिखा सके और यह सेंटर एरिया में मंदिर यहां पर साहिवावा का का खुब सूरत मंदिर बनाया गया है यह में हाइवे के ऊपर है इधर पहाड़ी एरिया का भीव है चारो तरफ पहाड़ी एरिया है बिल्कुल कास्मीर जैसी वादियों का आपको अनन मिलेगा देखिए कास्मीर बर्फ जैसा फिल उपर में हो रहा है तो मैं आपको जूम करके दिखानेया कोशिश करता हूँ यह बादलों को टच करता हुआ यह पहाड़ी और इधर यह साहिबाबा का मंदिर चली अंदर देखते हैं यह है साहिबाबा मंदिर यह इनका फ्रंट लूप तो जो आप इधर आएंगे गुमने के लिए एक खन्या गुमारी का टूर पे तो आपको गाइट यहां भी लेक आएंगे यह है यहां का अर्ये है में नेशनल हाइवे है साइथ तो हाइवे के ऊपर में है यह मंदिर शायवाबा मंदिर चली देखते हैं आगे क्या है आगे अ आगे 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 यह देखें यहां कि आगे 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 साफ एख भुब्सूरत मंदिर है यहां का यह समुद्र के किनारे बनाया हुआ मंदिर है तो यहां का भीव आपको चली अंदर देखते हैं कैसा है यह रहा काफी बड़ा प्रांगन है इधर काफी टूरिस्ट देखिया इस साइड में यह है मंदिर का प्रांगन देखिए काफी खुब्सूरत लोकेशन है बहुत कि अच्छा भी हुए यहां से चारों तरफ का और यह देखिए बहुत है यह हमारे टीम के लोक तभी आ रहे है अभी दर्शन के लिए तो बहुत ही खुब्सूरत नजारा यहां से चारों तरफ यह देखिए समुद्र का नजारा तो यह देखिए यहां से आपको दिवेकानन रोक भी दिखाई देता है यह देखिए दिवेकानन रोक जिस पे हम लोग कल भूमने गये थे और यह रहा यह होटल जहां पे हम लोग रूके हुए थे और यह टेम्पल देखिए काफी खुब्सूरत टेम पूरा मन्दूर का प्रांगन अभी मंदिर बंद है, कुछ जरबाद खुलेगी, आज ही समूदर का पानी बिल्कुल हरा दिखाई दे रहा है, खल दिन में हम लो जब देख रहे था, कल साम को तो भुलू दिखाई दे रहा था, अभी लगवक पानी हरा हरा था, कुछ भीव में आ रहा है, कैमरे में तो तो यह है, यहां का साइंस मुजियम, रमायन काल के जो भी घटनाये थे, उनका चित्र कला के रूप में समझाया गया है, काफी अच्छा है, दो फ्लोर में आप यहां आएंगे, तो यहां का चार्ज, पर हेट 30 रूपी से यहां का चार्ज, और एक पगार का यह मुजियम ह चित्र के माध्यम से दिखाया गया है, तो यह है मंदिर का बैक एरिया, इसमें लोग, तेखिए, पसु पक्छी का बनाया गया है, और इधर आगर के लोग पोटो कीचाते हैं, पसु पक्छीयों के साथ, यह परकृतिक को दिखाया गया है, इस मंदिर का यह बैक एरिया है मंदिर तो नहीं कहोंगा यह मूजियम है साइंस मूजियम बोल सकते हैं इसको जब भी आएंगे तो यह पुरानी कलक रित्मियां साउथ की पुराने हलाके यह सब रित्मियां नए टाइम के बनाए हुए है तो इस तरह करना जारा आप यहां पर देखेंगों यहां काफी अच्छा पार्क किसा चोटा सा बना रखा है लोग सेलफी की चाते हैं यहां पर यह देखें चोटा सा पार्क पसुपक्चियों को दिखाया ग यह है विवेकानंद जी चित्र परदर्शने चुकि अंदर में पिक्चर एलाउड नहीं है तो अंदर फोटो नहीं कर सकते हैं तो बाहर से आपको दिखाते हैं जब आप यहां होगे तो यह भी देखने को आपको मिलेंगे तो यह देखिए विवेकानंद ट्यूटोरियल क दिखा रहा है एक जूबेशन देखते हैं इसके अंदर क्या चीज़े हैं यह एक मुजियम है आपको ऐसा कुछ अंदर देखने को मिलेगा लेकिन यहां का यह ओवर व्यूव तो यह एक्जूबिशन है विवेकानंद जी का इसमें उनके बारे में पूरी हिष्ट्री लिखी हुई है यहां की मार्ण बले किसके यह कलाई की नियू कीईाओन मुज़ार आतzen की यह फो पो यह देखने जी तेखने यह लियूम झाले के свコ Choose कि यहां की थेखने, और में झाले करता है, शीवा साあぁ hospitals के अंधा है। तो इधर में गनपती जी का मंदीर है, उचलिये थोड़ा इधर भी दर्शन कर लिया जाए, जब हम लोग सौर्ट के टूर में आप आएंगे तो आपको यहां यह सब चीजें देखने को मिलेंगे, काफी लंबी टूर है, तो यह है, यहां का देख लीजी, अश्पेस्टल गनपती जी का मंदीर, फोटो खिशना मना है यहां, लेकिन वीडियो ले सकते हैं, तो यह है, यहां का राम मंदीर, भगवान स्री राम का, यह हमारा ग्रूप का लोग, अभी हम लोग आया है, जर्ष्ट भगवान राम जी के पास, तो यहां पोटो खिशना मना नहीं है, यहां का विडियो हम लोग दिखा सकते हैं, आप लोगों को यह भगवान स्री राम का मंदिर है यहाँ पर हम लोग आये हैं बैक्स मीजियम में मीजियम का नजायरा चलिए अंदर चलते हैं देखते हैं क्या कुछ है अंदर देखने के लिए यहाँ पर काफी कुछ देखने को है तो यहाँ पर काफी कुछ सब मौम के बन अब यह है यह हमारे इस्टार अमिताब वचन जी यह अर्नॉल्डो है और इधर क्या है यह विच विलिस बाकि हमारे प्यम साफ मन वहन जी ज्वालाल मेनु साफ और इधर अब्दुलाम जी और यह लास्ट में हमारे प्राप ओवामा साहब हैं देखते हैं इधर में क्या कुछ है ओ हो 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 यहां सारू खान साहब है और यह देखिए यहां पर रबोट तो इस मेजियम में मौम के बने हुए स्टैचू आपको देखने को मिलेंगे हंडेट रुकी चार्ज है पर परसन तो यह देखिए काफी पुराने हेलवर्ट आइस्टीन का है यह फोटो अलवर्ट आइस्टीन तो हमारे साइंटिस्ट थे और यह रविंद्र ना टायगोर जी तो रविंद्र ना टायगोर जी का भी यहां पर एक कुदला बनाया गया है और विजियम का यह नेक्स्ट पढ़ाओ देखिए इधर पर इसका चारली चापिन जी यहां पर मवजूद है और नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं तो यहां विजिकानन जी का फोटो है और यह देखिए घांदी जी के साथ बैठी हुई है मैडम इधर तो घांदी जी इधर चर्का चला रहे हैं यहां का सेलफी रोग लोग यहां सेल जी किचाने आते हैं तो यह देखिए लोग आपको सेल्फी किचाने का सेथरोत तो आप यहां पर सेल पी किचा यह है सब्सक्राव क्यिद्ध चलिए सेल्फी रोगके तो यह है दूसरा पढ़ाव हम लोग का मेजियम के ठीक पीखे यह मंदिर है पुराना मंदिर आपी और इसके अंदर अभी मैडम गई हैं देखने के लिए और मंदिर के बाहर प्रांगन में देखिए ये चारों तरफ पगीचे लगे हुए हैं और कौसाला भी हैं कुछ गाई रखे हुए हैं यहां गाईयों का भी गाउदान अगर आप करना चाहते हैं तो गाउदान आप कर स कन्या कुमारी जब आप आएंगे तो सबसे में चीज अगर यहां कुछ है देखने के लिए और यह एक बड़ा सा सिनन्यास अभी बन रहा है अभी है अंडर कंस्ट्रक्शन है और यह रहा यहां का कन्या कुमारी शिखी नदी समूद्र के किनारे पुरा समूद्र के तरह कि इसके बाद भी बोटिंग बन वो इधर से देखते हैं समूद्र का नजारा यह देखिए वागे में बहुत खुप्सूरत है यह निले निले सागर और फुश्रत हैं कि बहुत हुश्रत बिख रहे हैं यहां से देखिएिए इसका ब्रियू एंगल पर फी सुष्रत है थे यह गाइंज निखिए लोग आप तेरे-देरे निकल रहे हैं आप इस तो तो शाम के पांच वजने वाले हैं लर्वर्स और यहां का हमाया भी शमाथ होने वाला है और यह रहा लास्ट बर्षन विवेका नंग्डोप का और स्कूल के बच्चे देखिए आ रखे हैं सभी यह लास्ट प्रिस्था यहां आने का लोग अभी धीरे-धीरे यह बोट जयती के तरब जा रहे हैं सभी और सभी को यहां से अभी निकाला जायागा धीरे-धीरे और यह मंदिर भी अभी क्लोज हो गिया है इसमें बीवेका नंग्डी का एक बड़ा रास्मारक रखा हुआ है जब आप कन्या कुमारी आएंगे तो यहां देखने की यही सबसे खास चीज है यह विवेका नंद्रोक और यह एक टेंपल बनाया जा रहा है और यह किसका टेंपल है यह आपकुद ज़स्ट कर लीजिए गया तो अभी हम लोग ज़स्ट यहां से अपच आ रहे हैं अभी हम लोग सुबह सुबह आये हैं संड्राइज देखने के लिए लेकिन संड्राइज हो चुका है थोड़ा लेट आये यह देखिए इधर यह रहा अपना वेवेका नंद्रोक और अभी हम लोग बहुत ही पुरानी मंदिर के पास खड़े हैं तो जश्ट अभी मंदिर स कि अंदर से बहुत ही अधबूत बहुत ही पुराना मंदिर है जब आप इसका यह देख रहे हैं बहुत ही सद्यों पुराना बनाया गया यह पुरवजों के दोवारा और यह रहा भी हम रोग यह सुभा का टाइम का दिरिश्चे है मौनिंग मौनिंग टाइक में सुर्य ठीक इनके पीछे उबता है यहां पर और इधर से यह पुरा खन्याकुमारी सिटी यह देखे आप यह है मौनिंग का ओवर व्यू यहां का पुरा बहुत ही खुक्तुरत जगा है यह यह यहां का संसेट पॉइंट आनि दूपता हुआ सूरज का मजा रहा और यह देखिए लोग यहां संसेट पॉइंट का मजा ले रहे हैं और इसी चीज को देखने के लिए लोग दूर दूर से यहां आते हैं समुद्र में सूरी आपको फिल होगा समुद्र के अंदर डूब रहाय करके और इधर देखिए लोग मजा ले रहे हैं समुद्र में पानी में आता और इधर है विवेका नंगो लोग यह देखिए यहां से चारु तरफ का हेंगल देखिए यह पूरा संसेट पॉइंट है यहां आपको कई परकार के दुपाने जैसा कि बीच के उपर होता है खाने पीने के समान यह सब चीज़े मिलते रहते यहां पर और यहां पर नहाने के लिए कुछ दिवस्था की गया है लोग यहां समुद्र में नहाने का मजा ले रहे हैं कुछ लोग वहां पे ठीव जो कुछ देखने का था बस यही था संसेट हो गया आप लोग अपने अपने रूम के तरफ यह देखिए सभी सभी अपने अपने रूम के लिए प्रस्थान कर रहे हैं और इधर था अपना संसेट पॉइंट देखें अभी ऐस सुर्यास को हो चुका है जो रियास खतम होने अब लोग सभी अपने अपने घर के लिए रवाना हो रहे हैं को अपने होटल में जा रहे हैं जो लोकल होंगे अपने घर को जाएंगे अब हम लोग भी चलते हैं अपने रूम पे अब यह देखिए मार्केटिंग यहां का अब लोग सभीच यह देखिए यहां का लोकल मार्केट तो सारे ट्यूरिस्ट यहां पर जूभी आते हैं यहां के लोकल मार्केटिंग के लिए देखिए चार उत्रफ दुखाने हैं शोटी-शोटी दुखाने हैं आप आये और साम का निजनकरत के तरफ कोुमारी ओर अपने यसा उसारी मार्केटिंग का पर स्सूर्ट में और नीकी तरफ है तो यह जो आशा है, न। इस अची की मारकेटिंग नहींना रिए है. आगे बढ़ते हैं और निकलते हैं अपने रूम के तरफ अपने होटल के लिए कि ये देखिए यहां पर अरा तरह के कितने का अबाद हो धोला कि ये तुम्हारा अब बड़ा वाला 500 कैसे बजाएगा यार हम लोग से बजा के दिखाओ कि इस कैसे बचता ही तो यह है यहां का मार्केटिंग एरिया दोख लीजिए आप छोटे मुपे समान कुछ भी ब्रांडेट समान से यहां नहीं दिख रहा है मुझे लोकल मार्केट का समान होता है मैक्सिमम उस थाइप पे ही समान मिल रहा है यूजर फ्रो वाला समान आप एग बार ले जाए और यूज किजिए और फैक जी जी तो यह सब इस तरह के छोटे मुपे मेला में हम लोग खरीक्षे थे समान तो मेला वाला ही समान वाला एकम है आप यहां से कुछ यादगार क में रख सकते हैं यह सब यूजेन फ्रो वाला थी है अब यहां आईए दिजिए इसके नूज कीजिए और इधर इसके करके दो जाईए यही इधर का मार्केट एरिया देख लीजिए इसमें लगवक्त सारे बच्चों के लिए समान मैक्सिमम है पच्चों के खिलने पिदने के समान और इधर भी शुटे मोटे मार्केट यह देखिए काफी पुराने मंदिर है इसके काफी पुराने मंदिर है इसके और अभी बहुत जादा धिड़ नहीं है वितिंक यह चादी का पलना ना पत्थों के लकासी पे बनाया गया यह वे बनाय के लगगा लगगा यह रगण का यह बनादा यह बनाया गार कर फ़्द च्पास्ट अपेश्ट चाफ यह प्रामी मंनी नहीं कि अग कि इख ये cię है जलाजटाया करती अलेदान